Hi everyone, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि पेंटिंग के लिए आप घर पर प्राक्टिस कैसे करें तो अगर मेरे वीडियो देखकर आप घर पे फैबरिक पेंटिंग की प्राक्टिस कर रहे हैं तो बहुत जरूरी है कि आप पेपर पर पहले प्राक्टिस करें तो किस तरह आप प्राक्टिस करेंगे वो में आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ प्राक्टिस के लिए सबसे पहले आप खरीद लीजे एक स्केचबुक sketchbook का paper थोड़ा थिक होना चाहिए क्योंकि हम इस पर watercolor, poster color और sketching सभी की practice करेंगे sketchbook में paper का जो front side होता है वो rough होता है तो हमें rough वाला side ही use करना है क्योंकि इस video में हम practice कर रहे हैं इसलिए हम watercolor का use नहीं करेंगे watercolor की जगया हम poster color का use करने वाले हैं यहाँ पर मैंने camel brand के poster colors का use किया है इस box के अंदर मुझे total 18 shades मिलते हैं और इस box का price है 250 rupees coloring के लिए मुझे specifically 2 या 3 color ही चाहिए तो मैंने decide किया है कि मैं brown shade में painting करने वाली हूँ painting करने के लिए मैंने यहाँ brown, persian blue, yellow, mustard yellow and black color निकाल लिया है एक color plate water coloring के लिए brushes अब आप यहाँ देख सकते हैं कि water color के लिए किस तरह के brushes का use किया जाता है यह brushes बहुत soft crystal वाले हैं और ज्यादा तर यह brown color में आते हैं जैसा आप देख रहे हैं हो सकता है brown color के natural hair वाले brushes आपको easily ना मिलें तो उसकी जगह पर आप यह जो white brush देख रहे हैं इस brush का भी set यूज़ कर सकते हैं तो यह white brush fine arts का flat brush है brush number 4 उसके बाद यह है fine arts का water color bristle वाला round brush इसका भी पुरा set आता है यह maroon color का जो brush आप देख रहे हैं यह है fine arts का round brush number 8 और यह flat brush है cameline का brush number 4 तो यहाँ पर आप जो दो blue color के brown bristle वाले water color brush देख रहे हैं यह जो पतला वाला brush है वो number 4 है और दूसरा brush number 6 है इन brushes का कोई famous brand नहीं है तो आपको यह brush थोड़ा ढूणने पड़ेंगे fine arts का brush number 2 and number 0 यह brushes आपने मेरे common brush के वीडियो में देखे होंगे जो mostly आपको जरूरत पड़ते हैं तो अब मैंने start कर दी है drawing और drawing कैसे करना है इसका tutorial मैं एक दूसरे वीडियो में बनाऊंगी आप यहां हरवक मेरी palette देख सकते हैं मैं कितना कम water use कर रही हूँ और उससे भी कम मैं color use कर रही हूँ सबसे पहले मैंने लिया है Persian blue color मैंने decide किया था कि इस painting को मैं brown shade यानि की brown के tint and tone में बनाने वाली हूँ तो जब मुझे brown का darkest shade चाहिए होता है वीडियो में जितनी भी coloring और shading टेकनीक है वो आपको देखते ही समझ आ जाएगी अगर फिर भी आपके कोई doubt है तो आप comment section में ज़रूर पूछिए अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को ज़रूर subscribe करिए ऐसा ही exciting वीडियो लेकर मैं आपसे मिलती हूँ next वीडियो में लेकर किर दो बात हुँ अड़र में ज़रूर को suitable झारे पात है ज़र आ गयो Kim गुशार्य आपक्तिए ительियो वीडियो पोग्त है कि भी निड़ी नियूद淇ब एग को घचा हिए जो अगित में हुआ है अचिक है ऑचिक और है, वे शड़ेगा है यह जो सिर्ट करें दिएकि जदेगा है झाल कि एक एक फो दो देगित झाल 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 झाल